नमच्छारों दोस्तों स्वागत आपका मोटरो क्रेज में रेनॉल्ट काईगर 2023 अभी आप देख रहे हैं जो की कुछ अपडेट्स के साथ में आ चुकी है 2023 मेना गाड़ी के अंदर काफी अच्छे रेनॉल्ट काईगर आज हम देखेंगे रेनॉल्ट काईगर के अंदर क्या फीचर्स आपको आफर करेंगे हैं फिलाल अभी आप ये आर एक जेड जो इसका सबसे टप अफ दे लाइन वेरियंट आता है उसे आप अभी देख रहे हैं जिसकी की अगर आप देखेंगे तो ये कुछ की आपको इस वाले वेरियंट के अंदर मिलती है गाड़ी अंदर आपको स्मार्ट की आपर दी गई है और जो बड़न्स आपको मिलते है लॉक अन लॉक के बड़न्स से फॉलो में हेडलाइट के बटन है और बूट खोलने का भी बटन है एक तरह के से पॉकेट फ्रेंडली आपको की आपर दी गई है और प्रीमियम डिजाइन के साथ में यह आती है लुक्स आप देखिए ब्लैक कलर फिनिश के अंदर काफी ज्यादा शांदार लग रही है औ आपके पास में सामनी के तरफ अगर आप देखते हो तो ग्रिल अगर आप देखेंगे कम्प्लीटली रेनाल्ट का लोगो आपको मिलता है क्रोम फिनिश के अंदर यहापर आपके पास में क्या है डियरल से टर्न इंडिकेटर से नीचे प्योर वीजन वाले ट्रिपल डिज अगर मैं बात करूं तो 195 स्क्षेन के टार से 60 की प्रोफाइल है और सोलाइंज के यह ओरॉल विल से ओफ रोड हो या फिर ओंडोड हो कई पी भी आप काईगर को यहाप लेके जाए सकते 205 mm का ओरॉल ग्राउंड क्लेंस आपको गाड़ी के अंदर मिलता है वैसे तो फोर स पर दी गई है लुक्स आप देखिए साइड की तरफ से भी एक तरह के से काफी एक कूपे टाइप का डिजाइन आपको या पर जो कुछ देखने के लिए मिल जाता है पीछे के विल से अगर आप देखेंगे ना तो आपके पास में आप पर पीछे ड्रम ब्रेक से सामने आ रियर, वाइपर, वाशर और डिफॉग और सब कुछ आपको इस मॉडल के अदर मिलता है और टेल लाइट्स प्रीमियम डिजाइन के साथ में आते है एक तरीके से पीछे कम्लेटली स्कीड प्लेट आपके पास में तीन इसमें आल्टा सॉनिक पारकिंग सेंसर साते है 205 का गाउं क्लेरंस है काफी उची गाड़ी आपको यह लगीगी काईगर के अंदर काफी अच्छा फंक्शन आपको मिलता है जब भी आप गाड़ी के पास में जाते हो ना गाड़ी आटोमेटिकली अनलोक हो जाती है और जब भी आप की को लेके थोड़ा सा दूर जाते ह तो यह फंक्शन भी आपको मिल जाता है अधि एंटीरियर-देखते है गाड़ी का कंप्लीटली ब्लाक फिनिश में डोर हैंट आप देखिए तो कंप्ली ब्लाक फिनिश में इंटेरियर का यह कुछ लेयाउट आपको यह पर देखं़े सीट्स अगर आप देखिए तो 60-40 को भी आप यूज यापर कर सकते हो तो यह काफी काम का फंक्शन है और दो इसमें हेड़ेस आपके पास में यापर अविलेबल है सीट की हाइट काफी अच्छी है तो आपको पैरों को भी अंदर की तरफ स्ट्रेच आउट करने में कोई भी दिक्क्रत नहीं होती है यह काफी ज़्यादा कंविनेंट यापर पीछे के पैसे के लिए दो एसी के वेंट से यापर और 12W का चारजिंग पोर्ट भी आपके अपास में यापर अविलेबल है उपर की तरफ completely grab handle से lights के लेटर से भी controls आपको यापर मिल जाते हैं पीछे की तरफ से अगर आप देखेंगे front में तो कुछ इस प्रकार से view आपको यापर देखने के मिलता है एक तरिके से मतलब futuristic से गाड़ी लगती है और premium सा design आपको यापर सामने के तरफ जो कुछ है देखने के लिए मिल दाता है completely उपर जो है आईविरी tone आपको मिल देगा आईए अभी driver side door इसका खोल कर देखते है driver side door अगर हम खोलेंगे तो anterior का layout यापर कुछ इस प्रकार से आपको यापर देखने के मिलता है driver side door के उपर क्या control से completely piano black में door handle से mirror को आप यह से fold कर सकते हो fold level overbeam escalated यापर सभी controls आपको मिलता है fold भी कर सकते हो और उसकी जे level होती है वो भी adjust आप यह से कर सकते हो one touch up down window है driver के लिए one touch up down भी आप इससे कर सकते हो यह function मतलब सारे ही आपको यापर मिल जाते है front seats का layout अगर आप देखेंगे तो completely fabric finish में आपको seats दी गई है red staging के साथ में आती है hide भी adjust कर सकते है seats की और जब आप गाड़ी के अंदर बेढ़ते हो ना काफी अच्छी position पर आप बेढ़ते है कुछ ऐसा view आपको front का यापर देखने लिए मिलता है bonnet जो है completely आपको visible होता है dashboard की जो quality है मतलब अच्छी level की आपको यापर दी गई है और कुछ इस प्रकार से आपको यापर मिलती है इस तरब ना सभी music system के related आपको controls मिलते है music system को आप याज से control कर सकते हो phone उठाने के, काटने की control से wise command की control से सब कुछ आप याज से भी control कर सकते हो इस तरब आपके पास में क्या है, MID जो आता है अंदर की तरब multi information display उससे आप यहाँ से control कर सकते हो अंदर अगर आप देगे ना तो काफी sporty level का speedometer आपको यापर देया हुआ है clock आप देख सकते है यापर, speed वगर आपको ये यापर show करेगा और यहाँ से अगर आप इसे control करेंगे ना इस button के जरिए तो features आप देखिए यापर यापर सबसे पहले fuel उकना में आपको बताएगा, trip A, trip B, कितने fuel में कार, कितने minutes चल सकती है ऐसे कई सारे function आपको ये show करेगा तायर pressure modding का भी function आपको गारी अंदर मिल जाता है और क्या function से आपको calendar अगर आए बताएगा, service interval के बारे में बताएगा कब आपने service की थी या फिर आपको अभी कब service के लिए जाना है ये सारे functions आपको ये शोग कर देता है 8 inch का touch screen इंपर अनमे system है ये Android Auto, Apple CarPlay की connectivity आपको इसके अंदर मिलती है, Bluetooth भी ये support करेगा गाड़ी के अंदर आपको 4 speakers मिलते है और 2 tutors मिलते है Archimies का 6 speakers का sound system है आपके पास में ये ये पर गाड़ी के अंदर और night mode में अगर आप डालेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा थोटा सा deem हो जाएगा एक पर के से वहिकल के बारे में इस अभी जानकर ही आपको ये यहाप पर बताएगा फोन के लेटर से भी settings है, smartphone integration है आपको फोन को अगर आप connect करना है तो यहाँ से आप कर सकते है reverse camera की quality अगर आप देखने जाए तो यहाँ पर आप देख सकते है कुछ इस प्रकार से मतलब एक decent level की quality आपको मिलती है और settings वगरा भी है आपके पास में यानि के मतलब brightness वगरा कम या जादा आपको करनी है या विरेस का contrast कम या जादा करना है तो यह भी आप यहाँ से जो कुछ है कर सकते हैं नीचे आपके पास में AC के vents से या पर hazard lights के गंट्रोल है लोक अन लोक की ग मिलता है और wireless charging का भी pad आपको या पर मिलेगा अगर आपके पास में wireless वाला phone है तो आप यहाँ पर charge कर सकते हैं 5-speed वाला manual transmission है अगर आप turbo लेंगे तो उसमें CVT का भी option आपके पास में available है और यहाँ पर आपको बटन मिलता है यह ambient lighting का मिलता है आप यहाँ पर देखिए जब modes आपको का पर बताएगा यह बताएगा यहाँ पर speedometer के अंदर अभी हमने normal mode में इसको डाला है इसको हम अभी निकाल देते अभी हम डालते इसको economy mode पे और भी एक mode आता है और एक बार अगर करेंगे तो यहाँ पर आता है आपका sports mode ऐसे तीन modes है आपके पास में और यहाँ normal वाला mode ऐसे तीन modes आपके पास में आपर अभी बीच में अगर आप दबाएंगे ना तो यह normal हो जाता है तो ऐसे functions है आपके पास में आपर अभी लगा देते हैं अच्छी लेवल की piano black finish आपको यहाँ पर दी गई है और premium लगती है उपर अगर आप देखेंगे तो light scalator सा भ अभी आपको मिलेगा driver के लिए mirror आपके पास में नहीं है आए गाडी का front bonnet हम अभी खोल कर देखते हैं गाडी के इंदर आपको total दो engine के option मिलेंगे आइए bonnet खोल कर देखते हैं एंजिन का layout आप देख सकते हैं काफी neat and clean आपको मिलता है bonnet के ओपर भी काफी अच्छी installation बात करें ना तो energy series का one liter three cylinder petrol engine अभी आपने ही देखा जो कि 72 PS की power बनाता है 96 newton meter का torque जो की 20 kmpl की fuel efficiency आपको निकाल कर देगा दूसरा जो engine option आपको मिलेगा one liter turbo petrol engine का भी option है गाड़ी के अपको three cylinder जो कि 100 PS की power बनाता है दोनों ही engine के option है बाकि on road pricing की अगर हम इसमें बात कर रहे RXZ manual model की तो 10,30,000 रुपीज तक का on road ये variant आपको बढ़ता है बाकि showroom की जो सारी contact detail है वो आपको description के अंदर मिल जाएगी आप वापर call कर सकते है अपनी appointment one book कर सकते है test drive के लिए वीडियो का अगर आपने अबे तक like or share ने किया तो like or share भी कर सकते है और चैनल को भी आप subscribe कर स